फ्रेंड्स, अगर आपको आलू का पराठा खाना पसंद हो तो एक बार इस आलू के पूरी को बनाकर ज़रूर देखें। ये आप बिना सब्जी के चाय के साथ, दही के साथ या अचार के साथ खा सकते हैं। ये पूड़ी बहुत ही फूली फूली सी बनती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आलू की पूरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है और अब मैं ले रही हूँ इसमें दो उबले हुए आलू। इनको मैंने मैश कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और अब हम इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और इसके साथ ही हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, इनको मैंने बारीक काट लिया है। अब हम इसमें आधी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट की जगह आप अदरक और लहसुन को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। इस पूरी को थोड़ा सा क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें दो बड़े चम्मच सूजी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर बारीक वाली सूजी ली है। सूजी को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे पूरी थोड़ी सी क्रिस्पी बनती है और टेस्टी लगती है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। घी की जगह आप ऑयल भी डाल सकते हैं। इन्हें हाथों से अच्छे से मिक्स कर लें। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच के करीब पानी डाला है और इनका एक डो बना लेंगे। आटे को पूरी के आटे जैसा सॉफ्ट गूँथें, जैसे हम पूरी के लिए आटा गूँथते हैं और अच्छे से इन्हें मसल लें। अब हम आटे से छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे और इन्हें हम बेल लेंगे। इन्हें मैं थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर बेल रही हूँ, जिससे ये चिपके नहीं। तो हम पूरी की तरह इन्हें बेल लेंगे। पूरी तलने के लिए मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है और अब हम इसमें एक-एक करके पूरी तल लेंगे। फ्रेंड्स, ऑयल अच्छे से गरम होना चाहिए, तभी पूड़ियाँ अच्छे से फूलती हैं। इन पूरियों के ऊपर थोड़ा सा गरम तेल ऊपर से डालते जाइए और थोड़ा सा पलटे से प्रेस कर लें तो ये पूरियाँ अच्छे से फूल जाती हैं। तो आप देख सकते हैं इस पूरी में मसाले जैसे धनिया, जीरा, ये कितना अच्छा दिख रहा है। तो ये देखने में भी अच्छे लगते हैं और बच्चों को खाना भी बहुत अच्छा लगता है। दूसरी पूरी भी मैंने कढ़ाई में डाल दी है और ये पूड़ियाँ खाने में एकदम खस्तेदार और टेस्टी लगती हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।